हमारे पास question क्या दर रखा है if sin a हमारे पास given क्या है देखो if sin a is equal to sin a is equal to 3y4 ठीक है तो calculate क्या करना है फिर find क्या करना है calculate find करना है cos a और tan a की value हमें find करना है ठीक है अब देखो हमारे यहाँ पर क्या है अगर मैं देखो पंडित बद्री पर साथ का rule यूज करो, पंडित बद्री पर साथ हर-hर बोले, ठीक है, ठीक है, यहां से देखो, यह, यह क्या होता है, sign की value, cost की value, और यह 10 की value, यानि कि हमारा sign की बोला है, तो सबसे पहले sign देखो यहां से, कि sign क्या होता है, perpendicular upon में, क्या होता है, hypertonus होता ह perpendicular upon में, hypertonus, यानि कि, यह देखो solution में, कि जो हमारा sign a, यानि कि हमारा sign a, यानि 3 by 4, यानि कि यह क्या होगा, perpendicular upon में, hypertonus, ठीक है, यानि कि perpendicular कितना है, 3 है, और hypertonus कितना है, 4 है, ठीक है, अगर हमारा यह, अगर, हमारा क्या होगा, यह हमारा क्या होगा, यह हमारा क्या होगा यह माने लेता हूं angle A B C यानि कि अगर मैं इसको angle A माना तो इसका अगर साइन A यह इसकी value तो यानि कि इसके opposite यह बाला यानि कि यह perpendicular है, ठीक है? यानि कि हमारा यह कितना हो गरे, 3 यह hypotenuse है, 4 यानि कि हमारा यह क्या है बेस ठीक है अब यानि कि इस बेस की वैलिव में फांड कर सकता हूं ठीक है by pathagoras theorem से ठीक है by pathagoras theorem theorem से फांड कर सकता हूं यानि कि यह क्या होता है यह H square is equal to base square plus my perpendicular square ठीक है तो मारे यहाँ पर क्या है happiness की value कितना 4 का square is equal to base हमें find करने plus my perpendicular 3 का square यह कितना अगा 16 इतना आ गया, यह हमारा कितना आ गया, फिर 16-9 is equal to base square, यह 16 में से 9 गया तो कितना हो जगा, 7 is equal to b square, मैं अब यहाँ पर क्या करूँगा, रूट ले लेंगों दोनों सेट, तो हमारा यह root 7, यह कट जाएगा, तो हमारा base, यानि कि हमारा कितना आ गया, base कितना आ गया, root 7, यानि कि मैं बोल सकता हूँ, कि जो हमारा AB की value आ गया, यानि कि AB की value आ गया, वो कितना आ गया, sorry ab कितना आया root 7 हमारा ab कितना आ गया root 7 cm अब देखो यहां कि हमारे तीनों आ गया और हमें find क्या करना है हमें find करना है cos a की value कितना होगा फिर cos a की value कितना होगा cos अब देखो cos की value क्या होता है base upon me happiness hypotenuse हमारा base कितना है अभी निकाला है ठीक है यह वहला root 7 अपन में hypotenuse की value कितना है हमारे पास देखो यह कितना है 4 तो मैं क्या लिख दूँगा यहां पर 4 ठीक है अब मैं क्या निकालना है 10 a 10 a यानिकि 10 a अब हमारा 10 a का क्या होता है इससे असान solution और कहीं नहीं नहीं